Assalamu alaikum dear students, welcome to our YouTube channel CED Engineering Academy. Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to receive latest updates about the engineering related videos.
So dear students, आज की इस वीडियो में हम एम ओ एस टू का एक important topic thin walled spherical vessels हम पढ़ेंगे। सही है, सिलेंड्रिकल वेसल्स तो हमने पढ़ ली, प्रेशर वेसल। आज हम spherical pressure vessel पढ़ेंगे और उसके लिए कुछ फार्मूलेशंस करेंगे, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे साथ स्फेरिकल pressure vessel क्या होता है, इसका एक आसान एग्जांपल हमारे साथ जो आ, और वाटर टैंक जो होते हैं हमारे घरों में, वो फुटबॉल टाइप, सही है, आ, सही है, इसमें फ्लूइड होता है, सही है, वाटर होता है, या हमारे साथ स्फेरिकल शेप जो pressure vessels होते हैं स्फेरिकल शेप के, सही है, इसका बेस्ट एग्जांपल हमारे साथ यही है, और भी हो सकते हैं, ठीक है। तो हमारे साथ यहाँ पर इस तरह करते हैं कि हम इसको मिड में कट करते और ये कटेड रीजन मैंने यहाँ पर शो किया हुआ है, सही है। इसमें अगर एक हम कट लगाते तो वो कटेड रीजन मैंने यहाँ पर शो किया हुआ है थ्री डायमेंशनल में, सही है। यहाँ पर हमारे साथ कुछ बातें वो आप लोग याद रख लो कि जो spherical pressure vessels होते हैं उसमें हमारे साथ longitudinal stresses जीरो होते हैं, सही है। longitudinal stresses यहाँ पर हमारे साथ नहीं होते। और बाकी एजम्पशंस तो यहाँ पर वही है कि हमारे साथ along the thickness stresses uniform होता है, वेरी नहीं कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पर इसका लेंथ होता ही नहीं है हमारे साथ। ये यहाँ पर स्ट्रेस सिर्फ ट्रांसवर्स डायरेक्शन में होगा, सही है। अगर इस डायरेक्शन में हो, इस डायरेक्शन में हो, इस डायरेक्शन में हो, इस डायरेक्शन में हो, तो वो सिग्मा टी होगा, सही है, ट्रांसवर्स डायरेक्शन। तो इसके हमारे साथ डियर स्टूडेंट्स, ये जो हमारे साथ यहाँ पर इसके जो वाल्स है, इसमें हमारे साथ ट्रांसवर्स स्ट्रेसेस पैदा होंगे, और अगर इस स्ट्रेसेस को मैं इस सरकमफ्रेंस एरिया के साथ मल्टीप्लाई कर लूँ तो इसका रिजल्टेंट आ जाएगा पी, जो कि इसके मिड में लगेगा, सही है। और सिमिलरली इसी तरह उसके इस सरफेस पे हमारे साथ प्रेशर अप्लाई होता है, इंटरनल प्रेशर, सही है। और उस प्रेशर का भी हमारे साथ एक रिजल्टेंट फोर्स आएगा जो कि हमारे साथ बराबर होता है एफ के। ये resultant of applied internal pressure, ये resultant of sigma T tangential stresses. तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे साथ इस तरह अगर यहाँ पर मैं एक स्ट्रेस एलिमेंट लूँ, सही है, वो मैं यहाँ पर इस तरह शो कर लूँ, हमारे साथ ये स्ट्रेट एलिमेंट पे सारे डायरेक्शन में फोर्स सेम अप्लाई होता है तो उसको हम कहते हैं हाइड्रोस्टेटिक स्ट्रेस, सही है।
उसके सारे डायरेक्शन में हमारे साथ स्ट्रेसेस सेम होते हैं। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ हाइड्रोस्टेटिक स्ट्रेस, सही है, जिसके जिसमें sigma one, sigma two, sigma three एक दूसरे के बराबर होते हैं। यहाँ पर जो tangential stress sigma Y sigma X tangential stress के बराबर होता है, सही है, यानी यहाँ पर सिग्मा टी सिर्फ होता है। तो अगर यहाँ पर हम इसका मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस फाइंड करें, सही है, sigma one minus sigma two by two, तो उसका मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस जीरो आता है। और यानी इसका मतलब ये है कि यहाँ पर शेयर स्ट्रेस होता ही नहीं है, सही है, शेयर स्ट्रेस जीरो होता है, हमारे पास नहीं होता है। तो इसका मोर सर्कल सिर्फ डॉट होगा, सही है, एक डॉट, ये इसका मोर सर्कल होगा, सही है, मोर सर्कल उसका एक डॉट होगा। और हमारे साथ जो शेयर स्ट्रेसेस जीरो होंगे तो हमें मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस थ्योरी या माइजेट थ्योरी या डिस्टॉर्शन एनर्जी थ्योरी हमें ये कहता है कि जब एक ऑब्जेक्ट में शेयर स्ट्रेस होगा ही नहीं तो वो हमारे साथ फेलियर शेयर स्ट्रेस की वजह से नहीं होगा, सही है। वो ऑब्जेक्ट जब उसमें फेलियर आएगा तो वो हमारे साथ शेयर स्ट्रेस की वजह से नहीं होगा, सही है, क्यों? क्योंकि वहाँ पर स्ट्रेस शेयर स्ट्रेस जीरो होता है। फिर उसके बाद जब हम इस शेप पे आ जाते हैं, सही है, यहाँ पर उसी स्फेरिकल ऑब्जेक्ट को मैंने आ, दूसरे डायरेक्शन में बनाया है, सही है, ये उसके वाल्स में सिग्मा टेंजेंशियल पैदा हो रहा है और उसका रिजल्टेंट पी है, और यहाँ पर जो इंटरनल प्रेशर अप्लाई हो रहा है, सही है, उसका जो रिजल्टेंट होगा तो वो हमारे साथ एफ है। इक्विलिब्रियम में कहता है कि एफ पी के बराबर होगा। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे साथ जो इक्विलिब्रियम है वो हमें ये कहता है कि अगर ये spherical vessel हमारे साथ इक्विलिब्रियम में हो तो उसमें फोर्सेस बराबर होंगे इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में, तो पी हमारे साथ एफ के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम इस तरह करते हैं कि पी हमारे साथ किस चीज़ के बराबर होगा। तो देखो पी हमारे साथ हम क्या कहते हैं कि सिग्मा टी यानी tangential stress multiply by this area which is the circumferential area, और ये हमारे पास पाई डी टी के बराबर है, सही है। पाई डी जो होगा वो ये सरकमफ्रेंस होगा और डी हमारे साथ इसका, और टी जो है ये हमारे साथ इसका थिकनेस होगा। फिर उसके बाद हमारे साथ जो फोर्स होगा वो हमारे साथ किस चीज़ के बराबर होगा, वो हमारे पास इंटरनल प्रेशर, ये स्मॉल पी है, सही है, internal pressure multiply by this area which is spherical area. और यहाँ पर हमारे साथ अगर हम इसको साइड से देखें क्रॉस सेक्शन से तो वो हमारे साथ सर्कुलर एरिया होगा, और ये किस चीज़ के बराबर है, ये हमारे साथ बराबर pi by four D square, सही है। तो यहाँ से अगर आप सिग्मा टी फाइंड करना चाहो तो ये बाकी टर्म्स, ये टर्म्स उधर चले जाएंगे, उस पर डिवाइड हो जाएंगे, डी डी कट जाएगा स्क्वायर के साथ, एक टी रह जाएगा। तो हमारे पास सिग्मा टेंजेंशियल जो बराबर होगा उसके लिए फार्मूलेशन होगा उसका equation P D divide by four T.
और डियर स्टूडेंट्स, ये हमारे पास सिलेंड्रिकल प्रेशर वेसल में P D by two T था। तो इसका मतलब यह है कि tangential stresses जो हमारे साथ सिलेंडरिकल सिलेंड्रिकल वेसल में प्रोड्यूस होते हैं वो हमारे साथ टू टाइम्स ज़्यादा होते हैं जो हमारे साथ spherical vessel में टेंजेंशियल स्ट्रेस होता है, या हमारे साथ spherical vessel में टेंजेंशियल स्ट्रेस सिलेंड्रिकल से हाफ होता है, सही, उसका हाफ होता है, ठीक है।
हम्म। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमारे साथ इस तरह होता है कि जो टेंजेंशियल स्ट्रेस हमारे साथ सिलेंड्रिकल वेसल में प्रोड्यूस होता है तो वो P D P T divide by two T के बराबर होता है, और हमारे साथ जो स्फेयर्स में ट्रांसवर्स शेयर होता है वो हमारे साथ P D by four T के इक्वल होता है, सही है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे साथ स्फेयर्स में ट्रांसवर्स शेयर जो हमारे साथ होता है वो उसका हाफ होता है एज़ कंपेयर टू सिलेंडर्स। ये हम ये भी कहते हैं कि हमारे साथ सिलेंडर में जो ट्रांसवर्स शेयर होता है वो हमारे साथ स्फेयर्स का टू टाइम्स होता है, सही है। या हम इस तरह भी इसको लिख सकते हैं कि हमारे साथ जो ट्रांसवर्स शेयर होता है ना वो हमारे साथ ये हमारे साथ ट्रांसवर्स शेयर जो सिलेंडर्स में होता है उसका हाफ होता है। क्यों? क्योंकि वो P D by two T के बराबर होता है और ये फोर टी, तो ये उसका हाफ होता है, सही है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो हमारे साथ अगर ये उसका हाफ होगा तो इसका मतलब होगा, उसका मतलब ये है कि हमारे साथ ट्रांसवर्स स्ट्रेस जो होता है वो हमारे साथ सिलेंडर में ज़्यादा होता है, सही है, as compare to spherical pressure vessels. तो अगर हमने कोई ऐसी डिज़ाइन करनी हो, सही है, जिसमें हमें ट्रांसवर्स शेयर ज़्यादा नहीं चाहिए, तो हम डिमांड को भी देखते हैं और उसके रिक्वायरमेंट को भी पूरा करते हैं, लेकिन फिर हम उसमें spherical vessels सेलेक्ट करेंगे, सही है, क्योंकि उसमें ट्रांसवर्स स्ट्रेसेस कम आते हैं और यहाँ पर हमारे साथ longitudinal stresses भी नहीं होते। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थी आज की हमारी वीडियो। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। तो डियर स्टूडेंट्स, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर कोई मसला हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह थिक वॉल pressure vessels के वीडियो में। तब तक के लिए इतना ही, खुदा हाफिज़।